Hello friend, popular TV serial Ghum Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि स्कूल के Annual Day के प्रोग्राम में सई ने दी ज़बरदस्त Speech, तो वहीं सई की Speech सुन रजत हुआ Emotional, रोया फूट फूट कर। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सई अपने पापा रजत से इस बार काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो जाती है, क्योंकि उसकी वजह से उसकी परी मम्मा की आंखों में आंसू आए और वो बहुत ज़्यादा रोई। तो वहीं रजत सई की खुशी के लिए सभी से माफ़ी मांगने की पूरी कोशिश करता है। जहां सई के स्कूल में Annual Day का प्रोग्राम ऑर्गेनाइज होता है, जिसमें सई पार्टिसिपेट करती हुई नजर आने वाली है, तो वहीं सभी सई की हेल्प करती है उसे Speech लर्न करवाने में और उसकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी तरह से करवाती है। जहां सई भले ही कंपटीशन जीत ना पाए, लेकिन पूरे कॉन्फिडेंस के साथ परफॉर्मेंस दे पाएगी। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सई के एक फंक्शन में जाने के लिए पूरा ठक्कर परिवार काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड नज़र आने वाला है, तो वहीं रजत के साथ साथ पूरा परिवार सई के स्कूल आ जाएगा, तो वहीं सई स्टेज पर आ जाएगी और अपनी Speech देना शुरू कर देगी। जहां सई अपनी Speech में फादर की इम्पोर्टेंस, उसका लव, उसकी केयर, उसकी बॉन्डिंग को डिफाइन करेगी और बताएगी कि कैसे एक पिता अपने बच्चों की ज़िंदगी को बनाने के लिए, उसको संवारने के लिए दिन रात एक कर देता है, उनकी खुशियों के लिए अपना सुख चैन सब कुछ भुला देता है। पिता वो मजबूत बुनियाद होती है जिस पर बच्चे अपने सपनों का महल बनाते हैं। मेरे पापा श्री रजत ठक्कर मुझसे बहुत प्यार करते हैं, वो मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, मेरी हर छोटी बड़ी ज़रूरतों को बिना कहे ही पूरा कर देते हैं। मुझे अपने पापा पर गर्व है और मैं भगवान जी से प्रे करूंगी कि इन्हें हर जन्म में मेरा पिता बनाए। I love you पापा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां सई की Speech सुनकर हर किसी की आंखें नम हो जाती हैं, तो वहीं रजत काफ़ी ज़्यादा Emotional हो जाता है और फूट फूट के रोने लगता है। जहां रजत को ये बात भी पता चल जाती है कि सई को ये Speech किसी और ने नहीं बल्कि सभी ने प्रिपेयर करवाई है, तो वहीं रजत के दिल में सभी के लिए रिस्पेक्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाती है और उसके दिल में सभी के लिए एक स्पेशल कॉर्नर क्रिएट हो जाता है और इस बात को वो दिल से मानता है कि उसकी बेटी सई के लिए सभी ही अच्छी और बेस्ट माँ है और इससे अच्छी कोई और हो ही नहीं सकती। तो वहीं दोस्तों, सई की Speech छुएगी रजत का दिल, जिसके बाद रजत के दिल में बनेगी सभी के लिए स्पेशल जगह। तो दोस्तों, और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।